Assalamualaikum. आज हम बनाएंगे Dry Chilli Paneer. ये एक इंडो चाइनीज़ रेसिपी है जिसमें सॉफ्ट पनीर मसाले के साथ सौटे होगा, ऑफरिंग एक डिलीशियस और एक देसी टेस्ट। तो चलिए हम इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं।
इसके लिए मैंने 250 ग्राम पनीर लिया है और उसको मैंने क्यूब्स में काट लिया है। अब मैं इसमें वन फोर्थ टीस्पून काली मिर्च पाउडर डालूंगी और हाफ टी स्पून नमक, इसको भी इसमें डाल दूंगी। वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डालेंगे और इन सब चीज़ों को डालने के बाद हम इसे अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेंगे। देखिए, हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई में तेल लेंगे। तेल यहाँ पर मैंने हंड्रेड एम एल लिया है और उसको अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम पनीर का एक एक पीस लेंगे और इस गर्म तेल में डाल देंगे। फ्लेम को हम मीडियम टू हाई रखेंगे। इस तरह से हम सभी पनीर को इसमें डाल देंगे। पनीर को हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। पहले हम एक साइड इसकी फ्राई कर लेंगे, उसके बाद जब ये अपना पूरा शेप ले लेगा उसके बाद ही हम इसको दूसरी साइड में फ्राई करेंगे। देखिए, पनीर एक साइड ब्राउन हो चुका है, तो अब हम इसकी साइड को चेंज कर देंगे। तो दूसरी तरफ भी हम इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। देखिए, पनीर फ्राई हो चुका है। अब हम इसको प्लेट आउट कर लेंगे। अब हम वही तेल लेंगे और उस तेल में पाँच लहसुन की कलियां, जिनको मैंने बारीक चॉप कर लिया है, उसको इसमें डाल देंगे। और दो इंच का अदरक का टुकड़ा है, इसको भी मैंने बारीक चॉप किया है, इसको भी मैं इसमें डाल दूंगी और इसको हम फ्राई कर लेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ की प्याज ली हैं, इनको मैंने क्यूब शेप में काट लिया है। इसको भी अब इसमें डालकर हम फ्राई करेंगे और फ्लेम अब हम हाई रखेंगे क्योंकि हाई फ्लेम पर ये बहुत अच्छा बनता है। इसको हम थोड़ा सा चलाएंगे।
अब हम इसमें शिमला मिर्च डालेंगे। तो ये एक बड़े साइज़ की शिमला मिर्च है, इसको मैंने क्यूब्स शेप में काट लिया है और इसको हम अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे। अब हम इसमें टू टेबल स्पून टमाटो सॉस डाल देंगे, उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें सोया सॉस ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने वन टेबल स्पून सोया सॉस लिया है, इसको भी इसमें अब हम डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तीन हरी मिर्च हैं, उनको मैंने बीच में से काट लिया है, इसको भी हम डाल देंगे। ये हाई फ्लेम पर बनता है, इसलिए बराबर चम्मच चलाते रहना है और इसमें हम हाफ टी स्पून नमक डालेंगे। नमक हम हाफ टी स्पून इसलिए डाल रहे हैं कि सॉसेज में भी नमक होता है और हमने इससे पहले पनीर में भी मिक्स करा था, तब हमने नमक डाला था। अब हम इसमें पनीर ऐड कर देंगे जो हमने फ्राई करके रखा हुआ था, उस पनीर को हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। टू टेबल स्पून इसमें हम सिरका डालेंगे और उसको भी हम मिक्स कर लेंगे।
देखिए ये अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें वन टीस्पून पानी डाल देंगे और इसको भी हम अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए Dry Chilli Paneer बनकर तैयार हो चुका है। एकदम Restaurant Style में बनाया है मैंने। और अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब पनीर बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं एकदम Restaurant Style बहुत ही मज़ेदार लाजवाब टेस्टी Dry Chilli Paneer बनकर तैयार हो गया है। आप इसे गर्मा-गर्म स्टार्टर्स में सर्व करें, यकीन जानिए बहुत ही मज़ेदार बनता है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इसको शेयर भी कीजिए। तो मिलते हैं अब एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।